नमस्का दोस्तों मिरा नाम है प्रवीन और आप देख रहे हैं पाविका फ्रिट से इस चानल को एक पर फिर से तो आज मिलेंगे आपके लिए बहुत इंपॉर्टन टापिक अगें from the Strength of Material part 2 जैसे कि आप देख रहे हैं यह जो सब्जेक्ट है यह Mechanical B.Tech 4 Semester में आता है Punjab Technical University वैसे अलग-अलग Universities में यही सब्जेक्ट आपको अलग-अलग Semesters में देखने को मिल सकता है क्योंकि इनको तो फिलाल SOM 1, SOM 2 part है तो definitely अलग-अलग Universities में definitely SOM 1, SOM 2 के यानि कि SOM के अलग-अलग part देखने को मिलेंगे तो आज का जो topic आज हम बात करें वाल है This is the effect of Joint Atticency आपको वालो में कोई भी pressure vessel है जब भी किसी company को एक बड़ा order मिलता है कि भई pressure vessel बनाना है तो सबसे पहले पुछा जाएगा question कि भई कितने volume का pressure vessel चाहिए 1 KL, 2 KL, 3 KL, 5 KL, even 10-10 KL के pressure vessels होते हैं जिसमें reactions किये जाते हैं आफिर कोई gas को understore किया जाता है अगर आपने देखा होगा अपने प्रेशर वसल कुछ इस तरह से लिखती है ये बड़ी सी pressure vessel है अगर मेरी सबसे company है मैं chemical engineer हूँ ठीक है तो मुझे किसले जाए ये pressure vessel reaction करने के लिए सबसे एक A material डाला दूसरा B material डाला और इसको मैं stir करूँगा simple है तो इसका volume कितना है 5 KL, even मेरी खुद की company लिए 5 KL का reactor था ठीक है तो हम इसमें क्या देख रहे है तो ये जो pressure vessel है ये कोई ऐसी नहीं बन गयी है ठीक है समझगा रहा है इतना बड़ा pressure vessel कोई आप ऐसा नहीं कि आप seamless tube लेके आए seamless मतलब ये ऐसी pipe लेका है जिसमें कोई भी joint नहीं है और उसको बराबर क्या बोलते हैं आपने pressure vessel बना दिया अब इसको curve करके proper cylinder का shape दिया जाता है cylinder का shape देने के बाद फिर एक जगा होता है जहां से हमें welding करनी माली जी यहां से welding करनी तो मैं यहां से welding करूंगा यह हो गया तो आज हम देखने वाले हैं कि joint efficiency अगर welding करते हैं तो उसकी वज़ए से उसकी कुछ efficiency भी होती ही joint efficiency ठीक है तो उसके वज़ए से क्या effect पड़ता है आपके stresses की value पे या फिर thickness की value पे ठीक है pressure vessels के जो भी तमाम topics, university questions, सब कुछ आपको even salt derivations आपको सब कुछ आप download कर सकते हैं और दूसरे friends को जो भी आपके chemical engineering या mechanical engineering पढ़ रहे होंगे क्योंकि यह चाकर दोनों में आता है pressure vessels का, that is यहाँ फे design of pressure vessel, chemical engineering भी पढ़ते हैं, के student भी पढ़ते हैं या फिर mechanical engineering के student भी पढ़ते हैं आप सबको बताएगा ठीक है आप share कीज़ेगा जितना हमो सके और आए दिन काफी सारे comments आता हैं, कि sir आपके वज़ए से हमारा, क्या बोलते है, flood mechanics, flood machines में बहुत अच्छे marks हैं, तो thanks बहुत देशी है, सब आपी के वज़ए से, तभी मुझे एक तरह से motivation मिलता है कि मैं यह सारे videos आपके लिए लिखे हूँ, ठीक है, और एक छोड़ी से बड़ी है, ठीक है, पर साथ मैं एक चीज बता रहा है, एक numerical भी करेंगे, इसी based cure, इसी के ओबर, क्योंकि मैंने उसके लिए given data लिखा, अलग से question नहीं लिखा वे, क्योंकि वो काफी जगा घेरता था, ठीक है, तो मैं यह बता रहा था आपको, कि pressure vessel बड़ी होनी की वज़ कोभी कौन सी pipe, Seamless pipe, Eak Ässi pipe होती है, जिसको बनाने के लिए कोई भी joint use नहीं किया जाता है, इस pipe को बनाने के लिए कुई भी किसी तरह का material use नहीं किया हुआ है, मतलब यह नहीं यह बोलेंगा मतलब किसी तरह का material, मतलब देखे, अगर में इनको pipe बनानानी है, तो मैं प्रकार का जॉइन नहीं होता, अगर सपोज मिरको इस ए रेक्टांगुलर, इस ए रेक्टांगुलर शीट से पाइप बनाना होता, तो फिर मिरको बीच में वेल्डिंग भी तो करनी पड़ती, समझ बहा रहा है, तो यह है हमारी वेल्डिंग, बट मैं यह बोल रहा हूँ कि यह एक ऐसी पाइप है, इसी वज़े से इसको सीमलेस पाइप बोला जा रहा है कि इसमें वेल्डिंग का कोई भी निशान नहीं है, यानि कि यह एजिटर्स निकाल ली गई है किसी में से, अभी तो यह सीमलेस पाइप का यूज कहाँ होता है, सपोज बॉइलर है, बॉइल इसमें कोई भी वेल्डिंग का निशान निशान नहीं होता, यह पाइप जोड के नहीं बनाई जाती है, यह एजिटर्स कहीं से निकाल ली जाती है, आपको चीज़े समझ में आ रहे होंगी, क्योंकि यह प्रेशर जेल सके, क्योंकि अंदर का प्रेशर लगए आठ से दस बार का है, अब मैं यह पुराओता कि अगर मैं इस सीमलेस पाइप को लेता हूँ, और एक छोटी सी प्रेशर वेसल बनाता हूँ, ठीके, चलो मैंने इससे एक प्रेशर वेसल बना ली, हो गया joint के efficiency 100% ही होने वाली है और उस दौरान अगर मेरे को stress की value find out करनी है तो मैं क्या formula का use करूंगा? Sigma आप भले longitudinal stress निकालो आप भले circumferential stress निकालो जिसको हूँ stress बूरते हैं Sigma is equal to PD upon 2T लिख लिजिए इसमें efficiency का कोई निशान निशान निए रहे हैं यानि की खहने का मदलब है कि efficiency 100% है तो लिखने की ज़रूती ही नहीं है या फिर यह तो हो गया मारा circumferential stress वह ही longitudinal stress लिखना होता है PD by 4T, simple सी बात है हो गया Claire? I hope आपको चीज़े समझ में आगे होंगी ये तो मिरे को चोटी pressure वैसा थोड़ी नवनानी है कोई 1L, 2L, 3L की थोड़ी नवनानी है मुझे बनानी है 10 Keil की मुझे बनानी है 5 Keil की 1 Keil की, 500 L, की तो आप ये कोई seamless pipe से थोड़ी नवना सकते हो क्योंकि seamless pipe का DJI होता है मेले साथ छोटा होता है और इसको as it is किसी material से निकाल लिया रहता है और इसका use क्या होता है जहां पे under high pressure हो बट अब इतनी बड़ी वेसल जो मुझे बनानी है ये in seamless pipe से नहीं बनती समझ में आ रहा है ठीके तो हम क्या करेंगे एक बड़ी सी rectangular sheet लिखेंगे जैसा कि आपको दीख रहे है rectangular shape इसकी length होगी कुछ 5 meter length का भी छोटी ले लिए वैसे मैंने माल लेजे 10 meter और इसकी width होगी माल लेजे 5 meter अब मैं इसको कुछ proper machine का use करके इसको shape दूँगा ताकि ये एक cylindrical shape में आ जाए कुछ इस तरह से दिखेगी फिर मेरे को joint भी मारना है यानि कि welding मारूँगा अब welding कुछ इस तरह से होगी अगर हो गया Claire चलिए अभी ऊपर से तो खाली है मतलब नीचे से तो खुला है ऊपर से भी खुला है तो definitely अब मैं कागा होगा ऊपर एक head लगा होगा जिसको बोलते हैं अभी head भी अलग अलग टाइक होते हैं तो अब मेरी बन गई है pressure vessel जिसके अंदर मैं कुछ रख सकता हूँ under pressure रख सकता हूँ तो ऊपर से भी welding मारनी बड़े यह दिखिए आप welding होरी है तो भाई जब ही आप welding करते हूँ तो welding की efficiency को define करना पड़ता है अगर आप नहीं करते हैं तो that means वो जो efficiency है वो 100% है यह फिर अगर आप welding बहुत अच्छे से करते हैं क्योंकि कोई भी company जब deliver करकी है तो उसका कोई person याई कि एक ऐसा person जिसके पास कोई particular certificate होता है कि उसने welding की है ITI करनी पड़ती है ठीक है उसमें तो उसने efficiency मतलब उसके efficiency इतनी होनी चाहिए welding की तो कोई भी company जब कोई भी equipment को बनाती है तो उसके उपर जो person काम करता है efficient काम करता है ताकि वो define करता है कि मेरी welding की efficiency यह company define करते है कि यह जो person ने welding की है या फिर joint joint किया है ठीक है joint या फिर बोल सकते welding की है उसकी efficiency 80% है या 90% है clear हो गया तो उसी वज़ा से अब क्योंकि efficiency आपकी गिर गई तो अब क्योंकि आपकी efficiency गिर गई अब 100% नहीं है अगर 100% होती तो आपको efficiency लिखने की जुरत नहीं है बट अब जब efficiency गिर गई है जो x-axis में होता है circumferential stress circumferential stress मतलब ये वाली stress जिस direction में आपका circumference होता है कोई भी वेसल का मतलब ये वाला तो stress के आपकी forces होती है जो जोडने की कोशिश करती है और pressure क्या है उसको फाडने की कोशिश करता है तो मैं ये बोला था कि जब ही efficiency picture में देखने को मिलती है और efficiency गिर जाती है तो क्या होता है stresses की value बढ़ जाती है तो efficiency जो है अगर ये हमारी circumferential stress होई तो efficiency यहाँ पर देखने को मिलेगी और इसका जो symbol होता है कुछ बड़ा सा N होता है हो गया clear वही अगर ये longitudinal stress होगी तो यही symbol आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा तो यही चीज मैंने यहाँ पर बनागे रखे होगी है यह देखे PD by 2T यह efficiency longitudinal stress sigma L equal to PD by 4T into N मुझे लग रहा है कि इसी में section निकल जाएगा तो हम कोशिश करोगा यह जो numerical होगा है मैं next section में ले लोगा पर पहली है समझते अभी देखे joint efficiency को हम कैसे समझ सकते अफिवार मैं यह मिटा देता हूँ joint efficiency का एक और formula है जो आपको समझना चाहिए अगर जो हम joint कर रहे है मानली जी वो rivet है rivet joint है rivet कुछ इस तरह से आपको दिखेगा यह देखे और बीच में छेड है क्या है छेड है होगया क्यार तो मैं बीच में एक तरह से pen डाल दूँगा और उपर से उसको मार मार के कुछ इस तरह से बना दूँगा ऐसे तो यह होगी हमारा rivet joint I hope आपको चीज़ें समझ में आगी होगी क्योंकि यह जो बीच का जो rivet है खीचने की वज़ा से अगर कोई force इस पे लगाई जाती है तो यह वाला जो cross section area होता है यह वाला ठीक है पाइडी square by four यानि कि जो cross section area एक circle को represent कर दो वो share में आदा है I hope आपको चीज़ें समझ में आगी होगी और नीचे से भी मार-मार के इसको मैं कुछ इस तरह से बना दूँगा आपने देखा होगा aluminium के यह rivets होते हैं जादतर इसे मार-मार के ऊपर से ऐसे बना दिया जाता है और जादतर जो भी पेटी पेटी या फिर boxes होते हैं वो ऐसे मारे जाते हैं और जो hammer यूस किया जाता है वो लगडी का होता है ताकि इस तरह का joint पैदा हो जाए पुछ इस तरह से होगा अगर मैं अच्छे से इसको draw कर दूँगा तो अब देखे तो यह हमारी माली जी एक plate है उसके बीच में rivets लगे होए हैं यह एक और यह एक तो यह जो percent efficiency होती है percent joint efficiency मैं अपने formula से आपको बता हूँ कि क्या मतला मैं इसका है percent joint efficiency कैसे लिखी जा सकती है okay pitch minus rivet diameter upon pitch तो यह है तो यह तरह का ratio है बस multiply by 100 नहीं क्या होगा अगर multiply by 100 करोगे तो percent याने के जो percent efficiency होती हो 100% से ज़्यादा नहीं होगी तो क्या होगी अगर यह fraction है देखे यह तो यह तरह का fraction ही है ठीक है बट अगर इसे multiply by 100 कर दी जाए सब्सक्राइब इसकी value निकल के आती है 0.8 तो multiply by 100 करोगे तो यह 80% joint efficiency हो जाएगी मतलब आप क्या कर रहे हो pitch मतलब यहां से लेकर center to center distance जो है आपके किसका rivet का उसमें से diameter को minus कर रहे हो diameter मतलब देखें त्यान से दिखेंगा diameter को minus करना है मतलब actually भी आप इस rivet का radius minus कर रहे हो और इस rivet का भी radius minus कर रहे हो तो यानि कि पूरे में से एक बार यह minus कर रहे हो और इसी पूरे में से एक बार यह minus कर रहे हो तो that means यह वाला वो distance निकलता है यह वाला मतलब यहां से लेकर यहां तक का distance निकलता है तो यह जो distance है बीच वाला यहां से लेकर यहां तर यह एक part है पूरे distance का और पूरा distance का आपका pitch है तो यह तरह का ratio ही बताता है बट इसको जादा बहतर हम समझेंगे यहां पर अभी एक ध्यान से लेखेगा अब मैं एक चीज आपको पूराने कोशेश करना था अभी मैंने काफी कुछ लिख दिया यहां पर फिलहाल इसको मिटा देता हूं ताकि थोड़ा सा space खाली हो जाए ताकि हम इससे समझाए तो आइडिया काफी अच्छा था आप कुछ भी समझ लीजिए आप चाहे तो longitudinal stress समझ जीए या फिर hoop stress समझ जीए ठीक है यह दोनों के लिए आपनी के बिल है हाँ अब यह जो sigma है यह sigma मालने जो hoop stress है यह भी sigma total भी hoop stress है तो दोनों को अगर हमें divide करते हैं तो निकल के आता percent efficiency ठीक है यह जो sigma है हमने क्या consider क्या था circumferential stress क्या hoop stress यह जो sigma है माल लेजे अब मैं इसको काम करता हूँ लिखे देता हूँ hoop stress का मतलब circumferential stress है और यह sigma total hoop stress है अब याद रखेगा यह value बड़ी है यह value बड़ी है और यह value छोटी है यह फिर यह दोनों value बराबर हो सकती है क्योंकि यह नीचे है क्योंकि मैं percent efficiency calculate करा हूँ तो sigma total बड़ी हो सकती है यह फिर वो इसके बराबर हो सकती तो कहने का मतलब सिगमा h जो है यह फिर बराबर हो सकता है sigma total के यह फिर उससे कम होगा definitely efficiency आपकी 0 से उपर होगी यह फिर बराबर होगी उससे जादा तो नहीं हो सकती दूसरी चीज़ यह sigma h क्या है hoop stress है अब यह देखेगा sigma h hoop stress कम कहलाती है और sigma total है क्या हम दोनों का ratio क्यों find out कर रहा है तब ही तो हमें एक joint efficiency मिलेगी माल लीजिए कि मैंने इसी seamless pipe से एक vessel बनाया अब उसमें joint है नहीं है उसमें joint नहीं है तो that means efficiency आपकी 100% है यह भी आप consider कर सकते हो या फिर एक person ने welding करके ही क्या बोलते हैं pressure vessel बनाई थिक है बट उसकी efficiency 100% है वो बोल रहे हैं कि मेरी efficiency 100% और check भी की गई 100% है तो उस दौरान पैदा होने वाला आपका circumferential stress या hoop stress की यह value होती है अब थोड़ी दर के लिए समझ आते हैं क्यों अगर आपको चीज़ें समझ में आ रहे होंगे मैं यह बोलने कोशिश कर रहा हूं कि अगर आपकी efficiency 100% है यह दो ही case में हो सकती है कब जब welding ना हो या फिर जिस person ने उस vessel के उपर welding की है उसने बोल दिया हो या फिर कोई company का कोई particular method होगा जिसके वज़े से company ने declare कर दिया है कि efficiency 100% है तो उस दौरान यह sigma h sigma total के बराबर हो जाती है अब देख लेते हैं मैंने क्या बोला 100% efficiency है तो 100% efficiency है अगर मेरे को sigma total की value निकाल ली है तो sigma total अभी कहा है sigma total hoop stress is equal to sigma hoop stress upon यह efficiency को मैं नीचे ले ले लेता हूँ यही बोलावन हो मैं efficiency multiple level 100 अब मैंने क्या बोला efficiency 100% है तो यहाँ बें 100 डाल दो यहाँ बें cancel तो यहाँ कि sigma total उस दौरान यहाँ कि जो भी आपका total hoop stress होगा वो किसके बराबर हो जाएगा hoop stress के बराबर हो जाएगा यहाँ कि कहने का मतलब होगा अगर कोई भी vessel में आपकी welding नहीं है या फिर company ने लिखके बोल दिया कि जो हमने welding किये वो एक्दम foolproof है गिर जाती है क्योंकि कोई भी company 100% efficiency claim नहीं कर सकती हूँ 90 95% हो सकती 80 90% हो सकती है तो उस दौरान आपकी sigma total की value बढ़ जाती है clear हो गया sigma total की value बढ़ जाती है कि किसके comparison में इसके sigma h के comparison में तो आप देख लिएज़े अगर 90% अदर 90% है तो मैं यहां पर लिख देता हूँ 90% यहां पर लिखा है sigma h upon क्या बोलते है sigma total multiply by 100 हो गया clear? तब मैं क्या गरूँगा sigma total is equal to sigma h by 90 multiply by 100 अब माली जी sigma h की value 50 आ रही होगी sigma h की sigma h की value 50 तब आएगी जब कोई भी आपका joint नहीं होगा यानि कि efficiency 100% होगी clear होगे? तो माली जी 50 है तो मैं यहां पर क्या करता हूँ divide by 90 करता हूँ multiply by 100 करता हूँ तो जो अब joint के बाद देखें यह जो total आ रहा है न यह joint के बाद आपकी hoop stress है और joint के बाद hoop stress की value बढ़ जाती है तो मैं यही बोलने कोचिश कर रहा हूँ कि आपकी कोई भी pressure vessel जब आप joint कर देते हो एक बड़ी pressure vessel को बनाने में बहुत सारे joint होते है उस joint को क्याने का मतलब सिर्फ इतना ही है मेरा कि जब कोई भी बड़ी pressure vessel को कोई भी company joint से बनाती है तो उस दौरान जो stresses के value होती है वो ज़ादा होती है तो यह एक समझाने का तारीक आपका यह वो value है आपके stress की value यह longitudinal stress भी हो सकती है hoop stress भी हो सकती है बट यह वो value है जब आपकी उस pressure vessel पे कोई भी क्या बोलते है welding नहीं है तो अगर welding देखने को मिलती है तो उसके efficiency जो भी है उसको define करना बढ़ेगा कि 80% है 90% है तो मेरा यह question था मतलब मेरा यह answer था कि अगर efficiency गिर जाती है तो पैदा होने वाली stresses की value होंगी वो ज़ादा होंगी तो अब आप देख लिए जिक खुदी कि पहले सिर्फ 50 आ रहा था अगर आप इसको divide करेंगे क्या बोलते हैं किता आ रहा है एक काम करता हूँ मैं को calculator में है मैं calculator ले लेता हूँ मैं देख लेता हूँ तो 50 डिवाइड वाइड नाइंटी बल्टिवाइब है 100 तो यह value हो गई है बढ़के आ फिफ्टी फाइड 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 न्यूटन पर mm² यही चीज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यह जो 50 जो value है सिगमा एच की यह आपकी वो वाली stress की value है यह भी circumferential stress की हमने circumferential stress ही लिया था यह वो वाली value है जब आपकी pressure vessel में तो मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा था आपको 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 चीजे समझ में आगे होँगी अगर आप ऐसी education videos आते तो please do read comment मैं पूरी कोशिश करणगा timing link videos लेक्याने कि अब time जाड़ा हो गया तो इसी वजह से मैं जो numerical होगा मैं next मतलब विडियो में लेलुमा thanks watching धन्यमा thank you